Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है English literature का literary terms. कि English literature में जो हम लोग literary terms को पढ़ते हैं वो कौन सी होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोग यही देखेंगे कि literary terms होती क्या है, कि literary terms ये जो वर्ड है, ये जो फ्रेज है, इसका खुद का मीनिंग क्या है वो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले literary terms जो हैं ये कुछ टेक्निक्स होती हैं, कोई डिवाइसेस होती हैं जो कि राइटर यूज़ करता है। राइटर इसलिए अपनी राइटिंग में यूज़ करता है ताकि वो अपना जो वो वर्क लिख रहा है, कोई भी जो literature लिख रहा है, उसमें मीनिंग को क्रिएट कर सके या फिर कोई ऐसी लेयर्स को ऐड कर सके ताकि उसका जो वर्क है वो परफेक्ट लगे या फिर रीडेबल लगे। इस वजह से literary terms यूज़ की जाती हैं। तो जो टेक्निक्स अपने वर्क को बेटर करने के लिए, उनमें मीनिंग डालने के लिए या फिर उनमें कुछ ऐड करने के लिए, कुछ इम्पोर्टेंट, कुछ एक्साइटिंग ऐड करने के लिए जो चीज़ राइटर यूज़ करता है उसको literary terms कहा जाता है। अब आज हम जो literary terms डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहले उसमें हमारी जो टर्म है वो है एलेगोरी। एलेगोरी जो होता है, इसको सबसे पहले ये एक ऐसा लिटरेरी वर्क होता है, कोई भी लिटरेरी वर्क जिसके अंदर करेक्टर्स, कोई इवेंट्स या फिर कोई सेटिंग या फिर कोई कोई दूसरा लिटरल एलिमेंट स्टोरी में सेकंड मीनिंग दे, सेकंड सिंबॉलिक मीनिंग दे। मींस के जैसे कि हम पूरी एक स्टोरी पढ़ते हैं, मगर स्टोरी का एक symbolic meaning, second symbolic meaning भी होता है जो कि उसका मॉरल लेसन होता है। जैसे हम थर्स्टी क्रो पढ़ते हैं, हम पूरी स्टोरी को पढ़ते हैं, उसमें जो इवेंट्स होते हैं, उसमें जो सेटिंग दिखाई जाती है वो सब क्या है, वो एक हमें एक सिंबॉलिक मीनिंग भी दे रहे हैं, एक साथ साथ मॉरल लेसन भी उसमें हमें मिलता है। अगर हम लोग literature में अगर कोई एग्जाम्पल लें, जैसे कि जॉर्ज ऑरवेल्स का जो वर्क है एनिमल फार्म, इसमें एक सिंबॉलिक मीनिंग हमें बहुत ज़्यादा मिलता है। सेकंड जो literary term है वो है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन ये होता है कि जो कॉन्सोनेंट साउंड्स होता है वर्ड का, वो क्लोज क्लोज हो, एक दूसरे के पास हो और साथ ही साथ रिपीट हो। सिंगल सेंटेंस में, कोई भी पोइट्री की लाइन में, उसमें कुछ कॉन्सोनेंट साउंड्स होते हैं जो कि एक दूसरे के पास पास होते हैं, साथ ही साथ उनका जो उनके रिपीट वो बार बार हों, इस वजह से इसको एलिट्रेशन कहा जाता है। अब इसकी एग्जांपल अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स नज़र आ रहे होंगे, जैसे ये कुछ एक स्टेंजा है, ये थर्ड स्टेंजा है एमिली डिकिंसन के work a narrow fellow in the grass, ये उसका एक स्टेंजा है। इसमें क्या है, he likes a boggy acre, a flow too cool for corn. अब देखिए यहाँ पे कूल का वर्ड है, साथ ही साथ कॉर्न का वर्ड है, ये कॉन्सोनेंट साउंड्स है, मीन्स कि ये एक दूसरे के पास पास हैं। Then but when a boy, a but when a boy, ये भी कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं। एंड बेयर फुट, ये भी कॉन्सोनेंट साउंड है। I more than once at noon, ये सारे क्या हैं, ये एलिट्रेशन को यहाँ पे शो कर रहे हैं।
थर्ड हमारे पास है ल्यूजन। अल्यूजन ये होता है कि कोई भी इनडायरेक्ट रेफरेंस, कोई भी, अब जैसे हमने कोई टेक्स्ट पढ़ा है, कोई टेक्स्ट लिख रहे हैं और कोई इनडायरेक्ट रेफरेंस देना है हमने, कोई हिस्ट्री का इवेंट जो है उसको रिलेट करवाना है अपने प्रेजेंट टाइम के literature के साथ, इसको अल्यूजन कहा जाता है। इसमें कोई पर्सन भी हो सकता है, प्लेस भी हो सकता है, कोई चीज़ भी हो सकती है, कोई आइडिया भी हो सकता है, जिससे हमारी जो ऑडियंस है वो पहले फेमिलियर हो, फेमिलियर हो, ताकि उसको ऑडियंस को आइडिया हो जाए कि इसमें एल्यूजन दिया गया है किस चीज़ का, उस हिस्ट्री के इवेंट का, ये जो पास्ट में एक्चुअली में ये चीज़ थी उसी का यहाँ पे भी एल्यूजन यूज़ किया गया है। देन हमारे पास फोर्थ literary term है एनाग्राम। अब ये जो है कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो फ्रेज होते हैं, इनको रीस्पेल्ड किया जाता है या फिर रीअरेंज्ड किया जाता है फ्रेज के अंदर। अब इसकी एग्जांपल हम देखेंगे तो हमें ज़्यादा क्लियर होगी इसकी डेफिनेशन। जैसे कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये एक फेमस फिक्शनल राइटर हैं अश्विन सांघी, इनका पेन नेम जो है वो है शॉन हेजिन्स है, जिसको मीन्स कि इनका जो रियल नेम है उसको रीफ्रेज किया गया है, उसको रीस्पेल्ड किया गया है, इस वजह से उनका जो नेम है अश्विन, अश्विन सांघी जो है वो बन जाता है। ये हो गया हमारा एनाग्राम का। उसके बाद हमारे पास analogy, ये हमारे पास आ जाती है। ये इसमें क्या होता है कि कंपैरिजन होता है कि जो हमारे पास डिफ-, डिसिमिलर थिंग्स होती हैं उनका कंपैरिजन हम लोग करते हैं, इस तरह से कंपैरिजन करते हैं कि वो एक दूसरे के से हमें सिमिलर लगना स्टार्ट हो जाती हैं। जैसे कोई कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ हों या फिर कोई परसुएसिव हमने आर्गूमेंट बनाना हो या फिर किसी चीज़ को फोर्स, हमने किसी चीज़ पे फोर्स देना हो तो उसमें हम लोग इसको यूज़ करते हैं। अब इसकी एग्जांपल अगर हम लोग देखें, इसके एग्जांपल में हम लोग डिफरेंट सिचुएशंस ले लेते हैं, उनमें कुछ इंसिडेंट्स ऐसे लेते हैं कि वो बिल्कुल सेम लगना स्टार्ट हो जाएं। देन अब हमारे पास आता है Anaphora. अब ये क्या है, इसमें the repetition of a word or phrase at the beginning of a series of sentence or clauses, usually creating a rhythmic effect. कि हम कोई सेंटेंस देखते हैं ना, एक ला-, पोएम है, अब उसका जो फर्स्ट सेंटेंस है, फर्स्ट फ्रेज है, वो बिल्कुल सेम वर्ड से स्टार्ट हो रही है। सेकंड जो स्टैंजा है वो भी सेम वर्ड से स्टार्ट हो रहा है। थर्ड स्टैंजा भी जो है वो सेम वर्ड से स्टार्ट हो रहा है, मीन्स के उसमें Anaphora का यूज़ हुआ है। अब इसकी एग्जाम्पल अगर देखें तो ये देखें, I have a dream that one day this nation will rise up. अब उसकी जो सेकंड जो लाइन है वो भी इसी से स्टार्ट हो रही है, I have a dream that one day on the red hills of Georgia. Means कि यहाँ पे Anaphora का यूज़ हुआ है। ये कुछ literary terms हमने डिस्कस की हैं। आई होप कि आपको ये क्लियर हो चुकी होंगी। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.